नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों बिहार टेक्नीशियन ग्रेड 3 वैकेंसी हमारा आया हुआ है। इसमें सैलरी देखेंगे तो बहुत बेहतरीन सैलरी है और ये आपका रुक्मिणी पब्लिकेशन का वॉल्यूम 1 प्रैक्टिस सेट निकाला गया है, Bihar state power company limited. आप यहाँ पे देखेंगे दोस्तों तो इसमें आपका 15 प्रैक्टिस सेट दिया गया है, जिसमें से हमने देखिए आपका 10 सेट जो है आपका न्यू है, 5 आपका सेट जो है प्रीवियस ईयर है। तो 5 सेट प्रीवियस ईयर्स मैंने जो है 2 सेट अपलोड कर दिया है और न्यू सेट का मैंने सेट नंबर 1 अपलोड कर दिया है। आप देखेंगे तो 3 सेट मैंने जो है 15 सेट में से अपलोड कर दिया है, ठीक है। और जो आज का हमारा वीडियो होने वाला है मॉडल न्यू प्रैक्टिस सेट और सेट नंबर 2 होने वाला है। इसके पहले का जब आप 3 सेट नहीं देखें तो देख लीजिएगा, रिवीजन भी हो जाएगा, साथ में आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सेट भी दो हो जाएगा। इसमें आप जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सेट देखेंगे तो इसमें देखिए 1 2 3 4 5, 5 प्रीवियस ईयर सेट आपका इसमें दिया गया है। और आ, क्या बोलते हैं कि पांचों सेट हम करवा देंगे, 2 सेट आपका हो चुका है, 3 सेट आपका बचा हुआ है। इस सेट के लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। एस के झा सर का भी बहुत अच्छा सेट आया हुआ, उसको भी हम करवाएंगे। और मार्केट में जो भी आपका सेट है आपको सब सेट करवाया जाएगा, उसके लिए आपको एकदम निश्चिंत रहना है, बस आपको सेट लगाते रहना है और अपने आप को बेहतर डेली बेसिस पे करते रहना है। चलिए हम सेट नंबर 2 देख लेते हैं। चलिए हम टेस्ट सीरीज आपका 2 देखने वाले हैं। पहला प्रश्न क्या है इसको हम देख लेते हैं। देखिए पहला प्रश्न आपका दोस्तों बोला है कि वह हड़प्पा कालीन, एक सेकेंड, वह हड़प्पा कालीन नगर जिसका प्रतिनिधित्व लोथल का पुरातत्व पुरातत्व स्थल करता है वह किस नदी पर स्थित है, वह किस नदी तट पर स्थित है? तो यह आपको देखने को मिलता है भोगवा। ऑप्शन नंबर देखेंगे पहले का तो सी सही आंसर हो जाएगा। देखिए आपको पता है दोस्तों लोथल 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 जो है वर्तमान में अहमदाबाद जिला यानी गुजरात में स्थित है। लोथल लोथल का उत्खनन आप देखेंगे तो रंगनाथ राव द्वारा जो है किया गया था, रंगनाथ राव द्वारा किया गया था। आगे प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से विश्व का सबसे गहरा गर्त कौन सा है? देखिए सबसे गहरा गर्त आप देखेंगे तो ये आपका चैलेंजर गर्त हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए सही आंसर हो जाएगा। चैलेंजर गर्त पश्चिमी प्रशांत महासागर में मेरियाना द्वीप समूह के पास स्थित है। गर्त यानी ट्रेंच की बात करते हैं तो महासागरों के सबसे गहरे भाग को आ, सबसे गहरे भाग होते हैं गर्त। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 3, 15 से 20 जनवरी 2024 के मध्य 19वां गुट निरपेक्ष आंदोलन शिखर सम्मेलन का आयोजन जो है कहां पर किया गया है? देखिए इसका आयोजन आप देखेंगे दोस्तों तो कहां पर किया गया है, तो ये आपका कंपाला यानी युगांडा में किया गया है। ऑप्शन नंबर आपका तीसरे का ए सही आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। भारत में मृदा विस्तार का सही अवरोही क्रम क्या है?
सही अवरोही क्रम देखेंगे, जलोढ़ मिट्टी होगा, लाल मिट्टी होगा, काली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी। तो ऑप्शन नंबर जो है हमारा फोर्थ का बी राइट आंसर हो जाएगा। जलोढ़ मृदा जो है उत्तरी मैदान एवं नदी घाटी घाटियों के विस्तृत भागों में पाई जाती है। जलोढ़ मृदा में पोटास और चूना का प्रचुर मात्रा पाया जाता है। सकल राष्ट्रीय आय को कुल जनसंख्या से भाग देने पर प्राप्त होता है। कुल जनसंख्या से भाग देने पर प्राप्त होता है तो प्रति व्यक्ति आय प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर देखेंगे पांचवें का तो सी सही आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय आय की गणना साधन लागत या बाजार लागत पर ही की जाती है। ये पॉइंट भी आपको अच्छे से याद रखना है। जवाहरलाल नेहरू ने निम्नलिखित में से किस अधिनियम को दास्ता का एक नया घोषणा पत्र किया था? सॉरी, दास्ता का एक नया घोषणा पत्र के रूप में वर्गीकृत किया था, वर्गीकृत किया था। इसका सही उत्तर देखेंगे तो भारत सरकार अधिनियम 1935 इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए, भारत सरकार अधिनियम 1935 के बारे में पंडित नेहरू ने कहा, यह अनेक बैंकों वाली इंजन रहित गाड़ी है तथा जिन्ना में इसे पूर्णतः सड़ा और मूल रूप में जो है बुरा कहा है। तो इसको अच्छे से याद रखिएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। फरवरी 2024 तक के अनुसार वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो ये है दोस्तों राजीव कुमार हैं। ऑप्शन नंबर देखेंगे सेवन का तो बी सही आंसर हो जाएगा। महान्यायवादी की बात कर लेते हैं तो आर वेंकटमणि हैं। आर वेंकटमणि महान्यायवादी हैं। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की बात करते हैं गिरीश चंद्र मुर्मू हैं। उपराष्ट्रपति कौन है दोस्तों? तो जगदीप धनखड़ हैं। उसके बाद राष्ट्रपति आपको पता है द्रौपदी मुर्मू हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त की बात करते हैं तो कौन है बताइएगा? राजीव कुमार, जो कि मैंने आपको आंसर बता दिया है। संपूर्ण दिवस मनाया जाता है कब? देखिए संपूर्ण दिवस आप सभी को पता है, ये मनाते हैं 11 फरवरी को, जो कि ऑप्शन जो है आठ का हमारा डी सही आंसर हो जाएगा। हर साल 4 फरवरी को क्या मनाते हैं? देखिए 4 फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे के रूप में हम मनाते हैं। 10 दिसंबर को क्या मनाते हैं बताइएगा? 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस के रूप में हम इसको मनाते हैं। और 11 फरवरी को क्या मनाते हैं कमेंट कीजिएगा। 11 फरवरी को दोस्तों हम क्या बोलते हैं कि जैसे यहाँ पे समर्पण दिवस दिया, दिया गया है तो दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि के अवसर पर समर्पण दिवस के रूप में मनाते हैं। किसके? तो दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि के अवसर पर। नेक्स्ट है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के वर्तमान प्रमुख कौन है? देखिए इसरो के प्रमुख पूछ रहा है वर्तमान कौन है, तो ये हैं एस सोमनाथ हैं। ऑप्शन नंबर जो है नाइन्थ का हमारा सी सही होगा। इसरो की स्थापना कब हुआ था? तो देखिए इसरो की स्थापना जो है 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो का स्थापना हुआ था। अगला है गैल्वनीकरण की प्रक्रिया में लोहे पर क्या जमा किया जाता है? लोहे पर क्या जमा किया जाता है?
तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा जस्ता होगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी होगा। दोस्तों इसमें देखिए मैथ है, रीजनिंग है, आप आराम से ग्रुप में ज्वाइन होकर बनाइएगा। अब देखिए आप सभी का कमेंट ये आ रहा है कि सर आप व्हाट्सअप नंबर दे रहे हैं लेकिन कमेंट आ, मतलब आ, होता है ना रिप्लाई नहीं कर रहे हैं। देखिए तो थोड़ा सा दोस्तों आपको हम बता दें कि थोड़ा सा हम आउट ऑफ स्टेट थे, स्टेट में नहीं, थोड़ा सा हम बाहर थे, इसकी वजह से हम रिप्लाई नहीं दे पा रहे थे। लेकिन आज आप सभी लोग को जो भी लोग मैसेज किए हैं बिहार टेक्नीशियन ग्रेड थ्री करके, उन लोग को आज रिप्लाई दिया जाएगा कैसे उनको ग्रुप में ज्वाइन होना है। अब आपको डेली बेसिस पे जो है सेट कंटिन्यू चलेगा, आप ज्वाइन होकर सेट बनाइए और आपको सेट बहुत ज़्यादा दिया जाएगा, उसके लिए आप एकदम निश्चिंत रहिएगा। तो आज भी आप मैसेज करना है eight seven five six five four six five double three. जो लोग नए अभी तक मैसेज नहीं किए हैं वो लोग मैसेज करके अपना जानकारी ले लेंगे और सेट बहुत तेज़ी से लगाएंगे, क्योंकि देखिए सेट लगाएंगे तो आपको एक अनुमान होगा कि आपकी तैयारी कितना है और आपको अभी कितना करना है, सेट से ही आपको मालूम चलता है। सामान्य हिंदी का पेपर हम देखेंगे, जो कि आपका क्वेश्चन सामान्य हिंदी का भी आता है। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए विज्ञान से संबंध रखने वाला। अब देखिए एस के झा सर का भी सेट, सेट आपका कल आने का उम्मीद है। आंसर हमारा जो है वैज्ञानिक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा, वैज्ञानिक। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य जो है शुद्ध है? इनमें से हमारा कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो बातें करते करते हमने रात बिता दी, यही हमारा दोस्तों वाक्य जो है शुद्ध यानी सही है। आठ आठ आंसू रोना मुहावरे का आशय क्या है? देखिए मुहावरे का आशय आप देखेंगे तो बहुत विलाप करना, बहुत विलाप करना, ऑप्शन नंबर आपका जो है तेईस का ए सही आंसर हो जाएगा। हाथी का स्त्रीलिंग क्या होगा? देखिए हाथी का स्त्रीलिंग आप देखेंगे तो ये आपका हथनी होगा। क्या होगा दोस्तों? हथनी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है तेईस का, एक सेकेंड, चौबीस नंबर है ना, तो चौबीस का हमारा जो है सी होगा, हथनी होगा। अगला है कि जान जानने की इच्छा के लिए निम्न में से कौन सा एक शब्द है? देखिए जानने की इच्छा के लिए इनमें से कौन सा एक शब्द सही है? ये आपका आ, एक सेकेंड पच्चीस नंबर है, तो यहाँ पे देखिए जिज्ञासा ये होना चाहिए, ये शब्द आपका रॉन्ग लिखा गया है, तो जिज्ञासा ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। घुड़सवार शब्द जो है निम्न में से क्या है? घुड़सवार शब्द इनमें से क्या है? तो ये आपका यौगिक यौगिक शब्द हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है छब्बीस का सी होगा यौगिक शब्द। निम्न समूहों में से किस शब्द समूह की वर्तनी शुद्ध है, यानी सही हमारा इसमें क्या है? देखिए सही देखेंगे तो आपका दिग्वि दिग्विजयी, कृतज्ञ और क्षितिज, ऑप्शन जो है हमारा सत्ताईस का ए राइट आंसर हो जाएगा। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। प्रतिदिन आपराधिक डैश बढ़ते जा रहे हैं। प्रतिदिन आपराधिक दोस्तों आप देखेंगे तो कर्म जो है उनका बढ़ता जा रहा है, ऑप्शन जो है अट्ठाईस का बी सही हो जाएगा।
निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो गागर में सागर भरना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करना है। गागर में सागर, देखिए उनतीस का उत्तर आप देखेंगे तो थोड़े शब्दों में अधिक करना, थोड़े शब्दों में अधिक कहना, इसी को जो है हम गागर में सागर भरना कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी। दिए गए शब्दों के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। सर्प का हमारा जो है पर्यायवाची क्या होगा? देखिए एकदम सिंपल सा सर्प है, सर्प यानी जो सांप होता है, तो भुजंग जो दिया गया है आपका तीस का ऑप्शन नंबर डी, ये आपका जो है सांप का पर्यायवाची भुजंग है। अब इंग्लिश का भी हम क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए इकतीस नंबर आपका कि select the most appropriate antonyms of the given word polite. तो इसका आंसर हमारा इकतीस का क्या होगा? देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा रूट जो है इसका सही उत्तर हमारा इकतीस का सी सही आंसर हो जाएगा। पोलाइट मतलब विनम्र होता है, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। और जो आपका रूट दिया गया है दोस्तों इसको हम जो है उदंड कहते हैं या फिर उदंड है। Select the option that can be used as a one word substitute for the given group of word. A speech made without preparation, है ना। तो बताइए क्या होगा इसका सही आंसर बत्तीस का? इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा, डेलिब्रेशन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा बत्तीस का। आगे प्रश्न है, बोला कि select the most appropriate synonyms of the given word, जो आपका यहाँ पे लिखा, लिखा गया है रिमोर्स। तो क्या होगा इसका आंसर तैंतीस का? देखिए सही आंसर देखेंगे तो आपका जो है रिपेंटेंस हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे तैंतीस का बी होगा। Select the most appropriate meaning of the bold segment in the given sentence. यहाँ देखिए बोल्ड का मतलब जैसे आप देखेंगे रेड में लिखा गया है, इसको पढ़ेंगे पूरा सेंटेंस को। By the by the end of the football match feeling had reached fever pitch. तो इसका आंसर आप देखेंगे to get so strong that one can not control name. तो ये आपका दोस्तों चौंतीस का डी होगा। Select the most appropriate meaning of the given idioms to smell a rat. क्या होगा इसका आंसर? इसका सही आंसर आप देखेंगे to have reason to suspect. Option number आप देखेंगे पैंतीस का तो सी सही होगा। अब यहाँ पे देखिए कंप्यूटर का भी हमारा क्वेश्चन दिया गया है, आप बोलेंगे तो एक कंप्यूटर का आपको मास्टर वीडियो प्रोवाइड करा दिया जाएगा ताकि आप यहाँ से एक, एक भी क्वेश्चन छोड़ ना पाएँ, सब आपसे क्वेश्चन बने। चलिए डैश बोला है कि डैश एक बीट संख्यात्मक पता है, आ, पता है जिसका उपयोग इंटरनेट पर कंप्यूटर दर्शाने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए बत्तीस बीट लिखा गया है, एक डैश बत्तीस बीट संख्यात्मक पता है। तो इसका आंसर आप देखेंगे तो हो जाएगा आईपी एड्रेस होगा। आईपी एड्रेस एक बत्तीस बीट संख्यात्मक पता है जिसका उपयोग इंटरनेट पर कंप्यूटर दर्शाने के लिए किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो है छत्तीस का सी होगा।
अगला है डैश एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो प्रयोगात्मक है ना, प्रयोगकर्ता प्रयोगकर्ताओं यूजर्स को वर्ल्ड वाइड वेब तक पहुंचाने और नेविगेट, क्या लिखा गया दोस्तों, नेविगेट करने की अनुमति देता है, नेविगेट करने की अनुमति देता है। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ब्राउजर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। एम एस वर्ड के हाल के संस्करण संस्करणों जैसे की गई 2016 में होम मेन्यू की तरह तह जो है लिखा गया है क्लिप बोर्ड, क्लिप बोर्ड कमांड समूह के भाग के रूप में निम्नलिखित में से क्या दिखाई नहीं देता है, क्या दिखाई नहीं देता है, इसका आंसर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका जो है सो यानी हाइट दिखाई नहीं देता है, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोकॉल ईमेल सर्वर में मैसेज प्राप्त करता है, ईमेल सर्वर में मैसेज प्राप्त करता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा पीओपी यानी ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों सी सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 40 देख लेते हैं। बोला कि क्रोम ब्राउजर में वर्तमान टैब के बाईं ओर ब्राउजर टैब को सक्रिय करने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा 40 का, तो ये आपको हो जाएगा control plus page up, option number देखेंगे तो 40 का हमारा डी राइट होगा। अगला प्रश्न है कि रीड ओनली मेमोरी यानी रोम की क्या विशेषता उसे उपयोगी बनाती है? उत्तर हो जाएगा रोम में डेटा नॉन वोलेटाइल और अर्थात यह विद्युत शक्ति शक्ति बिना भी शक्ति बिना भी बना रहता है। तो ऑप्शन देखेंगे आपका 41 का, तो बी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे हमारा क्वेश्चन है कि प्रत्येक वेब डॉक्यूमेंट का एक यूनिट एड्रेस है जो कहलाता है क्या? देखिए अगर आपको कंप्यूटर का क्वेश्चन पढ़ना है तो आपको हर एक टॉपिक पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन जो है आपका डीप पूछ रहा है, ठीक है, नॉर्मल नहीं क्वेश्चन है कोई भी। जैसे आप देखेंगे तो एम एस वर्ड का डीपली क्वेश्चन है, तो आप कोई भी चैप्टर उठा के पढ़ेंगे तो क्लियर करते चलेंगे तो आपका क्वेश्चन बनता चला जाएगा। तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर ऑप्शन जो है हमारा बयालीस का सी सही होगा। निम्न में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम को रैम में सर्च एवं लोड करने के लिए जो है रिस्पॉन्सिबल है, रिस्पॉन्सिबल है तो ये आपको हो जाएगा boot strap loader, option number हमारा जो है तिरालीस का ए राइट होगा। निम्नलिखित में से कौन सी एक तकनीक है जो विभिन्न पासवर्ड आधारित हमले के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करती है, विशेष रूप में यानी विशेष रूप से पासवर्ड इस स्निफिंग और फिर से हमले करने के लिए? तो ये आपको हो जाएगा दोस्तों ओटीपी होगा, वन टाइम पासवर्ड। अगला है कि इंटरनेट पर फ्लेम एक मैसेज है जो, फ्लेम एक मैसेज है जो क्रोध में लिखा गया है, ऑप्शन जो है हमारा 45 का बी राइट होगा। चलिए आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सिस्टम और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के संदर्भ में निम्नांकित कथनों की सत्यता का सर्वोत्तम वर्णन करता है। सत्यता का सर्वोत्तम जो है दोस्तों आपका वर्णन करता है। ऑप्शन नंबर आप देखेंगे तो बी होगा कंप्यूटर। यहाँ पे देखिए बी है, एक सही है, दो गलत है, तो सही पढ़ेंगे हम दोस्तों। सिस्टम सॉफ्टवेयर के पास में काम करने के कारण आमतौर पर यूजर्स उससे इंटरैक्ट नहीं करता है। तो ऑप्शन हमारा बी आ, क्या बोलते हैं कि बी सही है, ए गलत, ए हमारा मतलब वन सही है, दूसरा गलत है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है किसी कंप्यूटर को मेमोरी यूनिट के संदर्भ में गलत है? तो क्या होगा इसका उत्तर? देखिए निष्पास निष्पादन होने से पहले मेमो मेमोरी प्रोग्राम का संग्रह नहीं किया जाना चाहिए, ये हमारा गलत है। बाकी जो सही उसको हम देखेंगे। जैसे प्राइमरी मेमोरी काफ़ी तेज होती है जो इलेक्ट्रॉनिक गति पर कार्य करती है या फिर काम करती है। मेमोरी यूनिट प्रोग्राम के साथ साथ डेटा का संग्रहण करती है। प्राइमरी मेमोरी की अपेक्षा सेकेंडरी मेमोरी बिल्कुल सस्ती चीप है, होती है। आगे है, निम्न में से कौन सा विकल्प मेल मर्ज को पूरा करेगा और उसका उपयोग ऐसे लेजर पत्र की एक ऐसे लेजर पत्र की हर कॉपी के लिए अलग डॉक्यूमेंट बनाने में किया जा सकता है, जिसे प्रिंटर तक सीधे या ईमेल के साथ ईमेल के माध्यम से भेजा जा सकता है। उत्तर हो जाएगा फिनिश the मर्ज हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आप देखेंगे तो सी सही उत्तर होगा। एम एस एक्सेल 2016 में किस नई जो, जो आपका एम एस सोलह है दोस्तों, जो आपका 2016 वर्जन का आप देखेंगे तो एक नई वर्कशीट को इंसर्ट करने के लिए निम्न में से कौन सा विकल्प अमान्य है, यानी गलत हमारा क्या है? तो देखिए इसका गलत आप देखेंगे तो home tab flip board flip board पर ग्रुप का उपयोग करना, ये हमारा दोस्तों गलत है। बाकी जो सही उसको पढ़ लेते हैं। देखिए वर्कशीट टैब्स के अंत में प्रकट होने वाले इंसर्ट वर्कशीट टैब पर क्लिक करना, सीट पर दाएं क्लिक कर आ, करके कर, करने पर दिखाने वाले जो पॉपअप होता है मेन्यू से इंसर्ट ऑप्शन को चयनित करना। और क्या दिया गया है, और आपका दिया गया है तो होम टैब में सेल्स ग्रुप सेल्स ग्रुप के इंसर्ट विकल्प का उपयोग करना। अगला है विंडोज में चल रहे यानी रन कर रहे अनुप्रयोग एप्लीकेशन नामक तीन अवस्थाओं हो सकती हैं, अवस्थाएं हो सकती हैं। तो देखिए बोला है कि मिनिमाइज्ड, मैक्स मैक्सिमाइज्ड, नॉर्मल, ऑप्शन जो है हमारा पचास का बी सही आंसर होगा। अब यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रीशियन यानी जो आपका वैकेंसी आया है उससे आपका पचास क्वेश्चन है। आप जब ग्रुप में ज्वाइन हो गए तो ये सब इसका डिस्कशन जो सॉल्यूशन होता है वहाँ से आप इसको बना सकते हैं। एकदम निश्चिंत रहिएगा आप, यानी जो आज है दोस्तों सबको रिप्लाई दिया जाएगा, एकदम आप निश्चिंत रहिएगा। आज आप सभी लोग मैसेज कीजिए, जो लोग नहीं किए हैं सबको आज रिप्लाई दिया जाएगा। स्थिर चाल मोटर के साथ स्टार्टर उपयोग होता है, स्टार्टर उपयोग होता है तो तीन पॉइंटर स्टार्टर ऑप्शन देखेंगे आप इक्यावन का, तो आपका बी सही आंसर होगा। अगला है डैश मोटर की गति व्यवहारिक रूप में स्थिर है।
क्या होगा इसका उत्तर? देखिए शंट मोटर हो जाएगा। क्या होगा? Shunt motor. ऑप्शन जो है हमारा बावन का ए राइट आंसर होगा। इसका उपयोग स्थिर गति के कार्यों के लिए किया जाता है, जैसे खराद मशीन, पानी के पंप, कपड़े तथा कागज की मिल इत्यादि। आगे क्या है, यदि किसी डीसी श्रेणी मोटर के आर्मेचर की धारा 50 परसेंट है, 50 परसेंट कर दी जाए, है ना, कम कर दी जाए, तो उस मोटर का बलाघूर्ण डैश हो जाएगा, बलाघूर्ण जो है डैश हो जाएगा। तो पिछले मान का 25 परसेंट दोस्तों, ऑप्शन देखेंगे आपका तिरपन का, तो सी सही उत्तर होगा। एक आदर्श ट्रांसफार्मर के प्राथमिक पर 2000 फेरे और द्वितीय द्वितीयक पर 200 फेरे हैं। प्राथमिक पथ पर परिचालन वोल्टता जो है 100 वोल्ट है। एक 5 ओम प्रतिरोध के द्वितीयक के साथ जोड़ा गया। द्वितीयक धारा का परिकलन जो है कीजिए, परिकलन कीजिए। तो इसका आंसर देखेंगे तो आपका टू ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। यदि सिंगल फेज ट्रांसफार्मर के प्राइमरी वाइंडिंग का प्रतिरोध टू है और प्राइमरी में सेकेंडरी के अर्थ में टर्न अनुपात दस है, तो सेकेंडरी के संदर्भ में प्राइमरी का समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा? तो इसका सही आंसर देखेंगे तो आपका 0.02 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर भी सही आंसर हो जाएगा। एक सिंक्रोनस जनरेटर से पांचवा हार्मोनिक वोल्टेज हटाने के लिए क्ला, क्लाविक है ना, क्वाइल, क्वाइल में, क्वाइल लिखा गया है, क्वाइल में कितने डिग्री का शॉर्ट पिच होना चाहिए? क्वाइल में कितने डिग्री का एक शॉर्ट पिच होना चाहिए? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा 36 डिग्री का, या फिर 36 जो भी आपका है, ऑप्शन नंबर आप छप्पन का 36 डिग्री बोल सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। एक तीन फेज 16 पोल अल्टरनेटर में 144 स्लॉट और 10 कंडक्टर प्रति स्लॉट के साथ स्टार कनेक्टेड वाइंडिंग है, प्रति फेज कमांडरों की संख्या होगी। देखिए संतावन का जब आप सही आंसर देखेंगे तो इसका आंसर हमारा दोस्तों यहाँ पे 440, 480 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी राइट होगा। ट्रांसफार्मर के ब्रीदर में डैश रंग का ताज़ा ताज़ा सिलिका जेल इस्तेमाल किया जाता है। उत्तर आपका हो जाएगा नीला, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी सही उत्तर हो जाएगा। आवृत्ति एफ हर्ट्ज में गति एन घूर्णन प्रति सेकंड में और ध्रुवों की संख्या पी के बीच संबंध है, पी के बीच संबंध है, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या होगा, तो ए सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी मोटरों में मोटर को प्रवर्तित करने के लिए बाह्य प्रतिरोध को जोड़ा जा सकता है? बाह्य प्रतिरोध को जोड़ा जा सकता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा एक सर्पी, सर्पी वाले प्रेरण मोटर, ऑप्शन नंबर देखेंगे साठ का, तो बी सही उत्तर होगा। नंबर इकसठ बोला किस स्टार्टर में तीन संकुचक और एक टाइमर का प्रयोग किया जाता है? एक टाइमर का प्रयोग होता है, तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा ऑटोमेटिक स्टार डेल्टा स्टार्टर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे इकतालीस का, तो हमारा डी राइट होगा। शक्ति गुणक 0.6 के साथ 100 वोल्ट आपूर्ति आपूर्ति से जुड़ी एक एकल फेज मशीन सौ के डब्ल्यू है ना, सौ के डब्ल्यू किलोवाट का उपयोग करती है। इसकी के वी ए और रेटेड लाइन का धारा जो है कितना होगा, बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। इसका सही आंसर आप देखेंगे तो सोलह दशमलव छाछठ के वी ए एक सौ छाछठ दशमलव छाछठ ए हो जाएगा। ऑप्शन देखेंगे बासठ का तो हमारा सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि एक सार्वत्रिक मोटर में क्षेत्र वाइंडिंग किस प्रकार के तार से जो है निर्मित होती है, किस प्रकार के तार से आपका निर्मित होता है, तो मोटे वल्क युक्त हो जाएगा, मोटे वल्क युक्त ताम्र तार। ऑप्शन नंबर देखेंगे तिरसठ का तो हमारा डी राइट होगा। अगला प्रश्न है कि विभक्त कला यानी फेज मोटर में आरंभिक कुंडली में डैश होता है, आरंभिक कुंडली में डैश होता है तो उच्च आर और निम्न एल। ऑप्शन नंबर देखेंगे चौंसठ का तो हमारा यहाँ पर डी राइट होगा। प्रतिकर्षण मोटर में ब्रुशों का जोड़ा जाता है, ब्रुशों को जोड़ता जोड़ा जाता है। उत्तर हमारा हो जाएगा एक दूसरे से जंपर तार की मदद से। ऑप्शन नंबर हमारा जो है पैंसठ का सी होगा। अगला प्रश्न है कि रिपल्सन मोटर की घूर्णन दिशा डैश परिवर्तित करके बदली जा सकती है, बदली जा सकती है, तो इसका उत्तर आपको हो जाएगा ब्रश स्थिति हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे छाछठ का तो हमारा डी होगा। अगला है कि उच्च गुणवत्ता वाले टैप रिकॉर्डर और रिकॉर्ड प्लेयर के लिए हिस्टेरिसिस मोटर के प्रयोग करने का मुख्य कारण क्या है। देखिए मुख्य कारण आप देखेंगे तो इसे किसी आप केंद्रीय स्विच की आवश्यकता नहीं होती है। ऑप्शन जो है हमारा सड़सठ का सी सही होगा। एक तीन फेज सोलह पोल प्रत्यावर्तक में एक सौ चौवालीस स्लॉट और प्रति स्लॉट दस चालक युक्त स्टार संयोजित बाइंडिंग है। फ्लक्स प्रति पोल तीस दशमलव जीरो तीन एम डब्ल्यू बी है तो ज्वारक्रिय वितरण है। इसकी गति जो है तीन सौ सतहत्तर आर पी एम है। यदि वितरित कुंडली के प्रभाव को नगण्य माना जाता है तो प्रति phase E M F dash ज्ञात कीजिए। बताइए क्या होगा इसका आंसर। इसका आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए हो जाएगा, सोलह सौ वोल्ट हो जाएगा। क्वेश्चन बहुत लंबा चौड़ा था, ठीक है। आगे हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, बोला है कि बेलनाकार तुल्यकालिक मशीन में विकसित अधिकतम शक्ति डैश के भार कोण पर होती है। इसका उत्तर देखेंगे तो ये आपका नब्बे डिग्री हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर उनहत्तर का डी होगा। एक सिंक्रोनस जनरेटर से पांचवा हार्मोनिक वोल्टेज हटाने के लिए क्वाइल में कितने डिग्री का शॉर्ट पिच होना चाहिए, क्वाइल में कितने डिग्री का शॉर्ट पिच होना चाहिए, तो आपका छत्तीस डिग्री इलेक्ट्रिकल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे सत्तर का तो हमारा सी सही होगा।
अगला प्रश्न है, तुल्यकालिक मशीनों में अवमंदक कुंडली डैश के तहत जो है दोस्तों संतुलित तीन फेज वोल्टता बनाए रखती है। बताइए क्या होगा इसका उत्तर। तो आपका असंतुलित भार स्थिति हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आप देखेंगे इकहत्तर का, तो हमारा डी सही उत्तर होगा। दिए गए विकल्पों में से सिंक्रोनस मोटर के एक भार का चयन करके आपको बताना है। इसका उत्तर आपको हो जाएगा लगातार संचालन की गति। ऑप्शन नंबर आपका जो है बहत्तर का बी सही उत्तर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा कन्वर्टर रव रहित होता है? रव रहित होता है तो इसका उत्तर हो जाएगा डिस्टकारी हो जाएगा, रेक्टिफायर। ऑप्शन नंबर देखेंगे तिहत्तर का तो सी सही होगा। एक बक एक बक कन्वर्टर का उपयोग किया जाता है किसके लिए? तो देखिए वोल्टेज को स्टेप डाउन करने में ये आपका काम में आता है। ऑप्शन देखेंगे तो आपका यहाँ पर डी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, प्रोग्रेसिव लैप या वेव बाइंडिंग में फ्रंट पीच कितनी होती है? फ्रंट पीच आप देखेंगे तो बैक पीच से कम। ऑप्शन जो है हमारा पचहत्तर का ए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वाइंडिंग में बैक पिच और फ्रंट पिच में केवल दो कंडक्टर का अंतर होना चाहिए? कंडक्टर का अंतर होना चाहिए। देखिए छिहत्तर का नंबर आप देखेंगे, छिहत्तर नंबर का, तो ये आपका जो है लैप वाइंडिंग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा जो है छिहत्तर का डी सही आंसर होगा। किस प्रकार की वाइंडिंग में कुंडलियाँ एक दूसरे के साथ जो है परस्पर छादित होती हैं, छादित होती हैं? सतहत्तर का क्या होगा? इसका उत्तर हो जाएगा चेन वाइंडिंग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सतहत्तर का बी होगा। डैश सभी स्थानों में सभी दिशाओं में मोमबत्ती की शक्तियाँ का औसत मूल्य है। तो इसका उत्तर आपका क्या होगा बताइएगा। तो इसका उत्तर देखेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी गोलाकार कैंडल पावर का औसत मूल्य होगा। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पर डी राइट होगा। एक प्रत्यावर्तक में एक से आठ क्वाइल स्पैन के साथ तीन सौ तिरसठ स्टेटर स्लॉट चार ध्रुवों में घुमाव हेतु पिच गुणांक पूछ रहा है, पिच गुणांक। तो इसका उत्तर आपको हो जाएगा क्या होगा दोस्तों बताइएगा। तो ये आपका बीस जो है सही उत्तर हो जाएगा। एक दहनशील दहनशील दीवार में एक आउटलेट बॉक्स जुड़ा होना चाहिए, एक आउटलेट बॉक्स जुड़ा होना चाहिए तो वह तैयार दीवार की सतह के साथ जो है फ्लश्ड हो। ऑप्शन देखेंगे अस्सी का तो हमारा सी सही आंसर होगा। सामान्य बस तार को डैश से अधिक ऊंचाई पर स्थित नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तो देखिए 2.75 एम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका जो है इक्यासी का बी सही आंसर होगा। चलिए आगे हमारा क्वेश्चन है कि जहां यांत्रिक और अग्नि सुरक्षा की आवश्यकता है वहां किस प्रकार की वायरिंग की जाती है या फिर की जाएगी।
तो ये आपको हो जाएगा नलिका। ऑप्शन नंबर आपका जो है दोस्तों बयासी का डी होगा। यह एक स्थायी प्रकार की वायरिंग है। यह वायरिंग यांत्रिक क्या लिखा गया, यांत्रिक चीटों से सुरक्षित होती है। अगला है कि एक कंडक्शन, एक सॉरी माफ कीजिएगा दोस्तों, एक इंडक्शन मोटर ड्राइव के लिए परिवर्ती वोल्टेज परिवर्ती आवृत्ति के आपूर्ति के लिए एक रेक्टिफिकेशन अनियंत्रित है, तो वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी निम्न में से किस नियंत्रक किए जा सकते हैं, किससे जो है ये आपका नियंत्रक हो सकता है? तो पल्स विड्थ मॉड्यूलेटर इन्वर्टर होगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तिरासी का तो हमारा बी होगा। जब एक एसी वीवीएफ ड्राइव को एसी वीवीएफ ड्राइव में बदली जात, जाती है तो बिजली खपत की न्यूनतम प्रतिशत बचत में लगभग कितने की अपेक्षा की जाती है? तो इसका उत्तर देखेंगे तो आपका ये तीस परसेंट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका चौरासी का बी होगा। अगला है कि एम जी सेट के नियंत्रक पट में स्वचालित स्टार डेल्टा स्टार्टर प्रयोग किया गया, इसमें कॉन्टैक्टर्स के अतिरिक्त कौन सी अन्य युक्ति अति आवश्यक होती है? अति आवश्यक होती है। इसका उत्तर आपको हो जाएगा टाइमर होगा। क्या होगा? Timer, option number A. यदि कोई मेज पंखा गति नियंत्रक नाब से अप्रभावित रहता है तो उसका तो उसका आप देखेंगे तो रेगुलेटर शॉर्ट सर्किट है। ऑप्शन नंबर हमारा जो है छियासी का सी होगा। जब उपभोक्ता को विद्युत ऊर्जा पर शुल्क उसकी अधिकतम मांग और ऊर्जा की खपत के अनुसार प्रसारित किया जाता है तो जिस तथा जिसे Z बराबर ए प्लस बाई के रूप में व्यक्त किया जाता है तो उसे डैश के रूप में जाना जाता है। उसे हम किस रूप में जानते हैं? तो देखिए इसका ऑप्शन नंबर आप देखेंगे तो ये रहा इसका ऑप्शन। इसका ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा हॉपकिंसन मांग दर। ऑप्शन नंबर हमारा जो है सतासी का डी राइट होगा। जब नियंत्रक रॉड को रिएक्टर में प्रवेश करवाया जाता है तो के यानी गुणक कारक जो है इसका मान हो जाता है क्या? इसका मान आप देखेंगे तो ये आपका option number D right answer होगा। गैस टरबाइन पावर प्लांट आमतौर पर किसकी आपूर्ति के लिए प्रयुक्त किया जाता है? किसकी आपूर्ति के लिए आपका प्रयुक्त होता है? तो आपका पीक लोड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी राइट होगा। ए, एक किलोवाट 230 वोल्ट केतली को 15 एम्पियर ले जाने वाले पावर कार्ड का उपयोग करके 15 एम्पियर प्लग सॉकेट से जोड़ा जाता है। इस उपकरण परिपथ की फ्यूज रेटिंग क्या होना चाहिए? तो ये आपका दोस्तों छः ए हो, ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी होगा। चार स्ट्रोक डीजी सेट में सही चक्र का क्रम क्या है? तो इसका सही क्रम देखेंगे तो सूचन संपीड़न शक्ति निकास हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर इक्यानवे का बी होगा। ट्रांसमिशन लाइन के सर्ज, ट्रांसमिशन लाइट की सर्ज प्रतिबाधा को परिभाषित करते हैं। उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर करनी में एल बटा सी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा।
एक सिंगल फेज ओवरहेड लाइन एक फैक्ट्री को 11 के वी और 0.8 पावर फैक्टर लैगिंग पर 1100 के डब्ल्यू बिजली ट्रांसमिट कर रही है। इस लाइन में 11 ओम का कुल प्रतिरोध और 3 ओम का लूप प्रतिघात है। ट्रांसमिशन दक्षता कितनी होगी? देखिए इसकी दक्षता आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, अंठानवे दशमलव छः जीरो परसेंट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। कम विभव पर शक्ति उत्पादन के लिए निम्न में से किस प्रणाली का उपयोग किया जाता है? देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे तो रिंग मैन वितरण प्रणाली हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा जो है चौरानवे का सी होगा। डीसी टू वायर व तीन वायर ट्रांसमिशन सिस्टम में ट्रांसमिट की गई पावर की मात्रा तथा ट्रांसमिशन की दूरी समान है, तो कॉपर को तीन तार ट्रांसमिशन सिस्टम की जरूरत डैश है। इसका सही आंसर आप देखेंगे तो दो तार सिस्टम के इकतीस परसेंट, ऑप्शन नंबर आपका बी सही होगा। तरीके अगला हमारा है क्वेश्चन नंबर छियानवे, बोला कि एक परिणामित्र का द्वितीयक कुंडलन का प्रतिरोध आर एस तथा उसका परिवर्तन अनुपात के द्वितीयक कुंडलन का प्राथमिक की ओर तुल्यकारी प्रतिरोध होगा। तो इसका उत्तर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। विनिर्माता द्वारा केबल का इंसुलेशन प्रतिरोध 250 एम प्रति किलोमीटर विनिर्दिष्ट किया गया, 200 मीटर लंबाई का प्रतिरोध क्या होगा? तो ये आपको हो जाएगा 1250, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी सही उत्तर होगा। अगला है 11 के वी एच टी केबल को भूमि में डैश गहराई पर स्थापित किया जाता है। उत्तर देखेंगे तो जीरो दशमलव नौ एम हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। एक 400 एम यानी मीटर के रिंग डिस्ट्रीब्यूटर में नीचे दिखाए गए भार है, दिखाया गया भार है, जहां दूरी मीटर में है। प्रत्येक कंडक्टर का प्रतिरोध 0.2 प्रति 1000 मीटर है और बिंदु बी, सी और डी पर टैप किए गए भार दिखाए जाते हैं। यदि वितरण, वितरक को ए की आपूर्ति की जाती है तो ब्रांच में ए डी में धारा ज्ञात करके बताना है। तो इसका उत्तर आप जान लीजिए, इसका आंसर देखिए फिगर इस तरह बना हुआ है, तो आपका इक्यानवे एम्पियर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अतिभार अवस्था में किसी विद्युत वितरण केंद्र की अतिभार रिले प्रचलित न होने का संभावित कारण जो है क्या हो सकता है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी राइट हो जाएगा। बोला कि उपरोक्त में कोई भी कारण हो सकता है, ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों यहीं पर हमारा जो है सेट समाप्त होता है। इसमें आप देखेंगे तो आंसर की प्लस आपका डिस्कशन भी दिया गया है। आराम से आप ग्रुप में जोड़ के ये सब सेट बनाइए ताकि आपको आने वाले एग्जाम में एक बेहतर स्कोर पर। चलिए आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।